जैसे हमारी इंडिया को पूटेक्ट करने के लिए एक द्धिय tämä इस्टम बनाईगेऊ हैं जिसक Ó इंडियन आर्मी निमी अ इन अइन आरफ्रोस उसी तरह हमारी बॉडिक्वेश्च करने के लिए ठीद्धिन के लिए इस इस्टम बनाई गई हैं जिसको हम इम्म्यून सिस्टम होते हैं और आज तार की लाइस्ट्राल में ये इम्म्यूनिटी को बढ़ाना बहुत स्यादा जरूरी है तो आज हम इम्म्यूनिटी पे बात करेंगे तो मैं डॉक्टर ओनारी चौहार आपका मेरे चनल में बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ और आप देख रहे हैं स्वाथिय जो के रिलेक्टेड तू दौपिक्स of health and happiness तो प्लीज इस वीडियो को लास्तने जरूर-जरूर देखेगा तो फर्स्ट हम डिसकस करेंगे कि न्यू इम्म्यून सिस्टम कैसे वर्क परता है और इससे वनता है तो जो इम्म्यून सिस्टम होती है वो special cells है वो organs है and tissue वो combine होके जो इसको नेटवर्क प्रियेट करते हैं और जो उसका major part होता है वो एक lymphatic system होता है जो lymphatic system है वो lymph vessel like blood vessels यह lymph vessel होती है वो body में से जो lymph होता है उसको पूरे body में से लेकर आती है और जो damage products होता है वो उससे पूरी body में cover करती है और immune system के जो cells होता है उसको हम बहुत है WBCs यह the white blur cells the white blur cells are the protective cells are the defense cells of our body जभी भी हमारी body में बहार से कोई pathogen या virus या bacteria और any type of organism enter करते है तो उसके against हमारी body WBCs को attack as a cell वो attack करता है उस पर और fighting cells की तरह वो काम करता है ना हमारी immunity लो होने की भी कारण होते हैं जिसमें से फॉस्त हो यह कभी भी कोई बच्चा गर जन ले तो उसकी immunity in one ही weak होती है तो उनको हम primary immune deficiency हो सकते हैं और second is कही लोगों की immunity अग्डम active होती है कही लोगों की allergy हो जाती है that is allergic reaction उनकी immunity तुरंकी react करती है like food poisoning हो गया या eczema हो गया और rashes हो गया या कुछ भी हो ऐसा तो उसको active immune बोलते हैं third thing is that that is autoimmune disease like first diabetes mellitus type 1 diabetes mellitus that is lupus erythomatous and rheumatoid arthritis ये सारे disease में क्या होता है कि immunity खुद अपने body के style के against ही काम करने लगते हैं उनके ही attack करने लगते हैं fourth one is that कई बार हमारे body को कोई disease affect कर जाता है उसकी वज़े से हमारे immunity रोग जाती है ना हमें ये देखना है कि हम ये immunity को हम maintain कैसे करें first thing जो भी लोग first region होता है कि smoking जो भी लोग smoking करते हैं या alcohol लेते हैं उसकी वज़े से उसकी immunity कर काफी असा होता है इसके लिए उनको ये सब अब धीरे कम करके सिर्फ बन भी कर देना चाहिए second thing is the sleep, sleep is the most important thing अगर हम proper sleep नहीं लेगे साथ से 8 धंटे के इस प्रॉपर स्लीप होते है अगर बही नहीं लेगे तो हमारी body अच्छी तरह से काम ही नहीं करता है third thing is stay hydrated, पानी जितना ज्यादा हो उतना पीए आपकी body requirement को देख कर आप पानी पीए इसका मतलग यह नहीं एगे दिन में 3-4 लीटर पानी पी जाए और आपकी body को आपकी body को जबी भी नीड हो आपको जबी लगे कि नहीं मुझे अभी प्यास लगी है तभी आप पानी पीए और थोड़े थोड़े दिर तक पीते रहें जिसके वजासे आप हाइड्रेटे रहें and the last one is the green leafy vegetables and fruits आजकाल की life में junk food और यह सबने पूरा immurity है वो डूरी down कर दिया है इसकी वज़र पर हमें जो है जो vegetables है उन पर ज्यादा देना चाहिए the most important thing is that के आजकाल की lifestyle है है कि हम तो stress ज्यादा ले लेते हैं हम अपनी physical health पर तो साय ज्याद नहीं देते हैं लेकि हम mental health पर कभी भी ज्याद नहीं दे सकते to minimize the stress is also a very important role in the immunity and the last one is physical health and mental health दोनों ही important है तो physical health के लिए maintain करने के लिए हमें daily exercise तो करने ही पड़ेगी जिससे हमारी immunity अपने आपकी boost up होती रहेगी daily life पे और कई बार क्या होता है कि हमारी body में जो micronutrients है अगर उसकी deficiency हो जाए उसकी कमी हो जाए हमारी body में तो उसकी वज़े से भी हमारी immunity लोर हती है like a zinc है, copper है, folic acid है, iron है vitamins like A, vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin B complex they are the most important micronutrients of our body अगर इसकी कमी हो जाए तो उसकी वज़े से भी हमारी immunity काम खाफी लोर हती है अभी आपने यह सब तो देख लिया कि क्या immune system क्या होती है कैसे वग करती है, क्यों लोर होती है अब यह the most important thing है हम इसको boost कैसे करें हम हर रोज अपनी immune system को healthy कैसे रखे यह सबसे ज़्यादा इपोड़ा इसकी क्या है इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए जो लिश्ट में फर्स्ट आता है that is citrus food citrus food होते हैं इसमें vitamin C बहुत ज़्यादा होते है और vitamin C क्या करता है जो हमारी body में जो WBCs है उनको बढ़ाने में बहुत ज़्यादा help करता है वो उसको production को increase करता है और citrus food में like lemon है orange है crab roots है और यह सब foods citrus food के जो बाद आता है that is red pepper bell red pepper bell में citrus food में vitamin C होते हैं उससे भी double होते हैं तो उसमें red pepper bell होता है उसमें vitamin C होता है उसमें healthy skin healthy eye जो बहुत जाए garlic है जो हम रोज हमारी रसो में यूज लिए लेकिन वो रसोई से ज्यादा भी हम अगर उसको raw food ले तो वो बहुत effective होता है garlic in zinc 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 की मात्रा बहुत ज्यादा होती है उसकी वज़शे वो क्या हो BP को normal रखने में यह बहुतлекर ज्यादा मदद करता है लिए जिंक, और और जिंक प्रेशन भाना मुड़ाली होता रिक Panduffy तो फिर्फ वन इस टर्मरिक है, वह हम अपने खाने में बहुत हरोज यूज करते हैं लेकिन अगर हम उसका कच्छा सेवन को तो वह हमारी बॉडी के लिए बहुत ही एफटिव होगा तर्मरिक में नामद पिगमेंट होता है जो एंटी इंफ्लमेटरी होता है और हम यह कभी चोट लग जाए कभी भी यूस करते हैं यह अंतिसप्टिक काम करता है और वह हमारी बॉड़ी के लिए बहुत ही अच्छा है और हमारी बॉड़ी की इम्यून सिस्टम फो बुष्ट करने में उसका बहुत ही ज्यादा रोल होता है दूसरे जो ग्रीन वेजटबल्स होते हैं लाइक स्पिनेच है ब्रॉकली है उसमें क्या होता है कि वाइटामिन A और E उसकी मातरा बहुत ज्यादा होते है जो हमारी बॉड़ी में जो डगलो बीसींस है उनको बूस्ट अप करने में बहुत ज्यादा काम करता है डूसरी प्रॉपटी बॉस्तरी प्रॉपटी दोनों अटियोप्सिदन प्रॉपटी इंजाइम भी और उसमें वाइटामिन C की मातरा बहुत अच्छी होती है और वह भी हमें इम्मुन बॉस्ट करने में बहुत ज्यादा है जो कीवी होता है कीवी में भी फॉलेट है आयन है और वाइटामिन E & C की मातरा भी बहुत ज्यादा होती है वह भी हमें बहुत बहुत करता है जो यॉगर्ट हुथा है उसमें भी जो एंटी ओक्सिदन प्रॉपर्टी वह बहुत अच्छी होती है और वह हमारी इम्मुनेटी को बहुत अच्छी से बूस्ट करती है जो ग्रीन टी होती है उसमें बहुत अच्छी है लेकिन जो ग्रीन टी होती है उसमें बहुत अच्छी है लेकिन जो ग्रीन टी होती है उसमें बहुत अच्छी है लेकिन जो ग्रीन टी है उसमें बहुत अच्छी है लेकिन जो ग्रीन टी है उसमें बहुत अच्छी है उसमे जो आलमन्स होते हैं वो वाइटामिट E के बहुत ही अच्छे वृत सोर्स माने जाते हैं आलमन्स को तो हर रात को रोज जो पांच बैदाम है वो बिगो देने चाहिए पानी में और सुबह उसके निकाल के पांच भुखे पे खा लेने चाहिए तो उससे क्या होता है कि हमारी इम्मुनिटी को बूस्ट अपर रखने है वो यह तर्मिरिक बिलते हुए दूद को एक गलास बाल लेना चाहिए और उसमें एक चमब चितना टर्मिरिक डाल के रात को सोने से एक घंटे पहले ले लेना चाहिए तो उससे भी क्या होता है कि हमारी इम्मुनिटी बूस्ट सुब्सक्षित में रहान ऊपनी χ में लाका अगुण lut चाहिए ज़सेते हैं फ्लूुमुन खिती हैं, अर्शन है। जो इसकी पेशेंट को जो सिंटम्स होते हैं उसकी इम्मुनिटी और इसकी एलर्जिक रेक्शन में उसको इम्मुनिटी बूस्टब करने में हल्प करता है यह था आज का मेरा वीडियो जुसमें आपको मैंने इम्मुनिटी के बारी में बताया यह मेरा पहला वीडियो है तो आपको अच्छा लगे और अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंड और अगर कोई दूसरी इंफोर्मेशन चाहिए तो उसको भी मैं आगे देती रहूँगी और ट्राइ करंगी कि मैं अपना बेस्ट तरीके से दूख तो प्लीज मुझसे अबना मैंशा जुड़े रहना, so bye!